हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम RPSC first grade school management paper का अगला टॉपिक पढ़ेंगे, जिसका नाम है समग्र शिक्षा अभियान समसा। तो आज हम समसा के बारे में पढ़ेंगे और समसा के बारे में अगर हम समरी देखें तो शिक्षा को दो भागों में बांटा गया है, प्रारंभिक शिक्षा और माध्यमिक शिक्षा। प्रारंभिक शिक्षा का अर्थ होता है कक्षा एक से लेकर आठवीं तक की शिक्षा। माध्यमिक शिक्षा का अर्थ होता है नौ से लेकर बारहवीं तक की शिक्षा। देखिए, प्रारंभिक शिक्षा की आयु छह से चौदह वर्ष है और माध्यमिक शिक्षा की आयु चौदह से अठारह वर्ष है। सर्व शिक्षा अभियान प्रारंभिक शिक्षा के लिए सर्व शिक्षा अभियान चलाया गया और माध्यमिक शिक्षा के लिए राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान चलाया गया, रमसा चलाया गया। सर्व शिक्षा अभियान 2000 से 2001 में चलाया गया और रमसा अभियान जो है, माध्यमिक शिक्षा अभियान, वह 2009 से 2010 में चलाया गया। नौवीं पंचवर्षीय योजना में सर्व शिक्षा अभियान चलाया गया और ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में रमसा चलाया गया। सर्व शिक्षा अभियान का नारा था सब पढ़ें सब बढ़ें और रमसा का नारा है पढ़े चलो बढ़े चलो। रमसा का नारा है पढ़े चलो बढ़े चलो और सर्व शिक्षा अभियान का नारा क्या है? सब पढ़े सब बढ़े। देखिए, दोनों की नोडल एजेंसी कौन कौन सी हैं? अगर हम बात करें प्रारंभिक शिक्षा की नोडल एजेंसी है राजस्थान प्रारंभिक शिक्षा परिषद, जिसका मुख्यालय कहाँ पर है? जयपुर में है। और माध्यमिक शिक्षा की जो नोडल एजेंसी है वह है राजस्थान माध्यमिक शिक्षा परिषद जयपुर में है। अगर हम पोर्टल की बात करें तो प्रारंभिक शिक्षा के लिए शाला दर्शन पोर्टल है और माध्यमिक शिक्षा के लिए शाला दर्पण पोर्टल है। तो देखिए, जो प्रारंभिक शिक्षा के लिए जो पोर्टल है वो कौन सा है? शाला दर्शन। और माध्यमिक शिक्षा के लिए कौन सा है पोर्टल? शाला दर्पण। आगे हम बात करें तो इन दोनों को मिलाकर, प्रारंभिक शिक्षा और माध्यमिक शिक्षा दोनों को मिलाकर समग्र शिक्षा बनाई गई। और समग्र शिक्षा जो है वो वर्तमान समय में इसका अर्थ है पूर्व प्राथमिक से लेकर कक्षा बारहवीं तक, यानी कह सकते हैं हम नर्सरी से लेके नर्सरी से लेके और कक्षा बारहवीं तक, कक्षा बारहवीं तक जो शिक्षा चलाई गई वह है आपकी सर्व शिक्षा। इसके लिए जो आयु निर्धारित की गई है वह तीन से अठारह वर्ष। इंपॉर्टेंट है, पूछी जा सकती है, इसलिए आप याद रखें। अब देखिए, जो सर्व सर्व शिक्षा अभियान के लिए, समग्र शिक्षा अभियान के लिए जो अभियान चलाया गया वह है समसा, समग्र शिक्षा अभियान, समसा कहते हैं इसको, और 2018-19 में इसको चलाया गया। तो ये इंपॉर्टेंट है, समसा कब चलाया गया? 2018-19 में। इसका नारा क्या है? सबको शिक्षा अच्छी शिक्षा। इसका नारा क्या है? सबको शिक्षा अच्छी शिक्षा। इसकी नोडल एजेंसी है राजस्थान स्कूल शिक्षा परिषद जयपुर और इसका पोर्टल है एकीकृत शाला दर्पण। तो सम, समसा का जो पोर्टल है वो कौन सा है? एकीकृत शाला दर्पण पोर्टल है।
इसका नारा क्या है? सबको शिक्षा, अच्छी शिक्षा। चलिए आगे हम बात करें कि समसा को, समग्र शिक्षा अभियान को पहले से चल रही तीन अभियानों को सम्मिलित करके बनाया गया। बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कौन कौन से? सर्व शिक्षा अभियान, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान और शिक्षक शिक्षा अभियान। तो एसएसए, रमसा और टीचर एजुकेशन को मिलाकर समसा को बनाया गया है। तो समसा में कौन कौन सी चीज़ें आ गई? समसा में आ गया एसएसए, रमसा और टीचर एजुकेशन। समसा की घोषणा 23 मई 2018 को हुई, तो ये डेट इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखें। और इसे लागू कब से किया गया? तो समसा को लागू किया गया 1 जुलाई 2018 से इसको लागू किया गया। इसका नारा है सबको शिक्षा अच्छी शिक्षा। समसा का अध्यक्ष होता है मुख्यमंत्री और उपाध्यक्ष होता है शिक्षा मंत्री। तो समसा का जो उपाध्यक्ष होता है वो कौन होता है? शिक्षा मंत्री होता है। आगे हम बात करें समसा में वित्तीय सहायता। देखिए केंद्र सरकार जो है वह पूर्वोत्तर राज्य और हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर में नब्बे अनुपात दस के रूप में वित्तीय सहायता होती है, यानी कि नब्बे प्रतिशत पैसा केंद्र सरकार लगाती है और दस प्रतिशत पैसा राज्य सरकार लगाती है। और अन्य राज्यों में जो वित्तीय सहायता है वह साठ चालीस के अनुपात में है। साठ प्रतिशत पैसा केंद्र सरकार लगाती है और चालीस प्रतिशत पैसा कौन लगाती है? राज्य सरकार लगाती है। क्योंकि शिक्षा समवर्ती विषय का सूची है तो दोनों ही सरकारें इसके विकास में क्या कर सकती हैं? सहायता कर सकती हैं। अब हम बात करें राजस्थान में समसा का क्रियान्वयन कैसे होता है। तो राजस्थान में समसा क्रियान्वयन, राजस्थान में समग्र शिक्षा के क्रियान्वयन के लिए राज्य स्तर पर दो समितियां बनाई गई हैं। कितनी समितियां बनाई गई हैं? दो समितियां बनाई गई हैं। पहला है शासी परिषद, शासकीय परिषद जिसे हम कहते हैं। इसका अध्यक्ष होता है मुख्यमंत्री, उपाध्यक्ष शिक्षा मंत्री होता है और यह समसा की सर्वोच्च परिषद है। शासी परिषद समसा की सर्वोच्च परिषद है और इसका कार्य इसका कार्य इस परिषद का मुख्य कार्य पूर्व प्राथमिक कक्षा से कक्षा बारह तक की शिक्षा में गुणवत्ता प्राप्त करने हेतु समसा की विभिन्न नीतियों, नियमों व सिद्धांतों का निर्धारण करना है कि कौन कौन सी नीतियां बनाई जाएंगी, कौन कौन से नियम बनाए जाएंगे और किन सिद्धांतों पर समसा कार्य करेगा। तो इन सभी बातों का निर्धारण करता है शासी परिषद। आगे हम बात करें दूसरा जो समिति है वह है निष्पादन परिषद। निष्पादन परिषद का जो अध्यक्ष होता है वह प्रमुख शासन सचिव होता है राजस्थान स्कूल शिक्षा का, और सचिव राज्य योजना, राज्य परियोजना निदेशक समसा का जो होता है वह सचिव होता है। और इसका जो कार्य है, जो नियम बना दिए गए हैं शासी परिषद द्वारा जो नियम बना दिए गए हैं, निष्पादन परिषद उनको क्या करवाती है? लागू करवाती है। तो समसा योजना की निष्पादन परिषद का मुख्य कार्य शासी परिषद द्वारा बनाई गई नीतियों, नियमों और सिद्धांतों को लागू करवाना है। तो इस तरीके से राजस्थान में समसा का क्या होता है? क्रियान्वयन होता है।
अब हम बात करें कि समसा का संगठनात्मक ढांचा कैसा है, तो समसा का संगठनात्मक ढांचा है, राज्य स्तर पर इसकी नोडल एजेंसी है राजस्थान स्कूल शिक्षा परिषद जयपुर है, आरसीएसई, और इसका जो मुखिया होता है वह आयुक्त होता है, जो एक आईएएस अधिकारी होता है। आगे हम बात करें जिला स्तर पर नोडल एजेंसी समसा की, जिला परियोजना समन्वयक कार्यालय डीपीडब्ल्यू बोलते हैं, district project coordinating office DPCO, और इसका मुखिया होता है जिला परियोजना समन्वयक, डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर। तो इसकी नोडल एजेंसी होती है जिला परियोजना समन्वयक कार्यालय जिला स्तर पर, और इसका मुखिया होता है जिला परियोजना समन्वयक। आगे हम बात करें ब्लॉक स्तर पर इसकी नोड, नोडल एजेंसी होती है खंड संदर्भ केंद्र, जिसे ब्लॉक रिसोर्स सेंटर कहते हैं बीआरसी, और इसका मुखिया होता है सीबीईओ, खंड संदर्भ केंद्र सहयोगी जिसे बोलते हैं, या बीईओ जिसे आप कहते हो, तो वह इसका क्या होता है, ब्लॉक स्तर पर मुखिया होता है। अगर हम बात करें पंचायत स्तर पर, तो पंचायत स्तर पर नोडल एजेंसी होती है संकुल संदर्भ केंद्र, और इसका मुखिया होता है, यानी कि कोई पंचायत स्तर पर बड़ा जो बारहवीं क्लास तक का जो स्कूल होता है वो इसका नोडल एजेंसी होती है, और इसका मुखिया होता है पीईओ, उस स्कूल का प्रधानाचार्य, संकुल संदर्भ केंद्र सहयोगी को रूप में उसको जानते हैं। तो पीईओ पंचायत स्तर पर इसका क्या होता है, मुखिया होता है। तो इस तरह से इसका जो संचालन है वह राज्य स्तर पर राजस्थान स्कूल शिक्षा परिषद जयपुर, इसका मुखिया आयुक्त होता है। जिला स्तर पर नोडल एजेंसी है इसकी जिला परियोजना समन्वय कार्यालय, मुखिया जिला परियोजना समन्वयक, ब्लॉक स्तर पर बीआरसी और बीईओ इसका मुखिया होता है, और पंचायत स्तर पर कोई बड़ा जो बारहवीं तक का स्कूल होता है उसका जो प्रधानाचार्य है पीईओ जिसे हम बोलते हैं प्रिंसिपल, तो वह इसका क्या होता है, मुखिया होता है पंचायत स्तर पर। आगे हम बात करें समसा अभियान की विशेषताएं क्या हैं, तो वर्ष 2030 तक लैंगिक भेदभाव को दूर करना मोस्ट इंपोर्टेंट है। आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है समसा अभियान के तहत किस वर्ष तक लैंगिक भेदभाव को दूर किया जाएगा, तो वर्ष 2030 तक लैंगिक भेदभाव को दूर करना। प्रत्येक स्कूल के लिए 5000 से 20,000 रुपये तक का पुस्तकालय अनुदान देना, शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार के लिए टीचर एंड टेक्नोलॉजी को महत्व देना, तो शिक्षक और तकनीकी दोनों को महत्व देने पर जोर दिया है समसा के दौरान। S C E R T DIET संस्थानों को मजबूत करना, शिक्षा में आईसीटी का प्रयोग करना मोस्ट इंपोर्टेंट है। वर्तमान में जितने भी नवाचार है वो आईसीटी से संबंधित हो रहे हैं, तो यह सारे विचारधारा जो है वो किसके अंतर्गत लाई गई है, समसा के अंतर्गत। सभी माध्यमिक विद्यालयों में ऑपरेशन डिजिटल बोर्ड को संचालित करना और कक्षा एक से आठवीं तक के गरीब सभी बच्चों को परिवहन सुविधा प्रदान करना। तो कौन, कौन सी क्लास से, कक्षा एक से आठवीं तक के सभी बच्चों को परिवहन सुविधा प्रदान करना।
समसा परियोजना के अंतर्गत उन छात्रों को जो दूर दराज से माध्यमिक स्तर की कक्षाओं में आते हैं, उन्हें प्रतिवर्ष छह हजार परिवहन की सुविधा देना, तो छह हजार रुपये परिवहन के लिए उनको दिए जाएंगे। स्वच्छ विद्यालयों की धारणा को स्थापित करना, यानी विद्यालय में कोई गंदगी ना हो, पढ़ाई का अच्छा माहौल हो और विद्यालय आसपास का जो वातावरण है वह भी क्या हो, स्वच्छ हो। इस योजना के अंतर्गत कंपोजिट स्कूल ग्रांट को बढ़ाकर पच्चीस हजार से एक लाख कर दिया गया है। कितना किया है? पच्चीस हजार से एक लाख। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय को कक्षा आठ से बढ़ाकर बारहवीं तक करना, ये सारा का सारा जो योजना है वो किसके अंतर्गत है? समसा के अंतर्गत है। समसा अभियान के तहत खेल शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए प्राथमिक विद्यालयों को पाँच हजार रुपये, उच्च प्राथमिक विद्यालय यूपीएस को दस हजार रुपये और उच्च माध्यमिक विद्यालयों को पच्चीस हजार रुपये तक की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। किसके अंतर्गत की जाएगी? समसा अभियान के तहत की जाएगी। तो ये समसा अभियान के जो है मुख्य कार्य हैं जिनको समसा अभियान के द्वारा संचालित किया जाएगा। यह समसा अभियान की क्या है, विशेषताएं हैं। आगे हम बात करें समसा अभियान के लिए प्रस्तावित बजट कितना है, तो समसा अभियान के लिए दो पॉइंट चौरानवे लाख करोड़ को प्रस्तावित बजट किया गया है, जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट को एक पॉइंट पचासी लाख करोड़ सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा दिया गया है, केंद्र सरकार द्वारा दिया गया है और स्टेट गवर्नमेंट राज्य सरकार द्वारा एक पॉइंट जीरो नौ लाख करोड़ को दिया गया है। तो टोटल मिलाकर जो दो पॉइंट चौरानवे लाख करोड़ है इसका बजट निर्धारित किया गया है। अब हम बात करते हैं समसा अभियान के उद्देश्य क्या हैं। देखिए, छात्रों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना, उनके सीखने के परिणामों को बढ़ाना। देखिए, ये तो किसी भी कोई भी योजना यदि संचालित की जाती है स्कूल शिक्षा में तो उसका उद्देश्य सबसे पहले यही होता है। स्कूल शिक्षा में सामाजिक और लैंगिक अंतराल के गैप को भरना, स्कूली शिक्षा के सभी स्तर पर निष्पक्षता और समावेश सुनिश्चित करना, स्कूली प्रावधान में निर्धारित न्यूनतम मानकों को सुनिश्चित करना, बेहतर समझ के लिए व्यावहारिक विषयों वाली शिक्षा के व्यावसायीकरण को बढ़ावा देना, आरटीई एक्ट 2009 में बच्चों के अधिकारों में उचित क्रियान्वयन में सहायता करना, एस एस ई आर टी राज्य शिक्षा संस्थानों, शिक्षक प्रशिक्षण संस्थानों के सुदृढ़ीकरण और उन्नयन के लिए शिक्षक प्रशिक्षण में सुधार करना, ये समसा अभियान के क्या हैं, उद्देश्य हैं। चलिए आगे हम बात करें समसा के अंतर्गत संचालित कार्यक्रम योजना। देखिए, समसा के अंतर्गत समसा 2.0 जिसकी शुरुआत 4 अगस्त 2021 को की गई है। इंपॉर्टेंट है, ये आपसे पूछा जा सकता है। समसा 2.0 की शुरुआत 4 अगस्त 2021 को की गई है। एमएचआरडी शिक्षा मंत्रालय द्वारा नवीन शिक्षा नीति 2020 के अंतर्गत इसकी शुरुआत की गई है। इसकी अवधि है एक अप्रैल 2021 से और 31 मार्च 2026 तक। मोस्ट इंपोर्टेंट है, सबसे ज़्यादा परीक्षा की दृष्टि से आने वाली जो स्कूल लेक्चर परीक्षा है उसके लिए सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट यही है कि इसकी अवधि कब से कब तक है, एक अप्रैल 2021 से इकतीस मार्च 2026 तक इसकी अवधि है। अगर हम बात करें इसका लक्ष्य क्या है, इसका लक्ष्य है स्कूलों में ग्यारह पॉइंट छः लाख बच्चों, पंद्रह पॉइंट छः करोड़ और शिक्षक सत्तावन लाख, तो इतने स्कूलों को लाभान्वित करने का पहला लक्ष्य रखा गया है। ग्यारह पॉइंट छह लाख स्कूल, पंद्रह पॉइंट छह करोड़ बच्चे और सत्तावन लाख शिक्षकों को लाभान्वित करने का लक्ष्य रखा गया है इसके अंतर्गत। अगर हम बजट की बात करें तो बजट दो पॉइंट चौरानवे लाख करोड़ है, जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट का बजट एक पॉइंट पचासी लाख करोड़, स्टेट गवर्नमेंट का बजट है एक पॉइंट जीरो नाइन लाख करोड़। इसका बजट क्या किया गया है, निर्धारित किया गया है। अगर हम बात करें समसा टू पॉइंट ओ से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु क्या है, समसा टू पॉइंट ओ में प्री प्राइमरी से कक्षा बारहवीं तक प्रभावी रहेगा। तो कहाँ से? प्री प्राइमरी से कक्षा बारहवीं तक। और इसका उद्देश्य है समावेशी, न्याय संगत और सुगम स्कूली शिक्षा, सुगम स्कूली शिक्षा प्रदान करना। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा पूछा जा सकता है आपसे कि समसा टू पॉइंट ओ का प्रमुख उद्देश्य क्या है, समावेशी, न्याय संगत और स्कूली शिक्षा, सुगम स्कूली शिक्षा प्रदान करना। समावेशी शिक्षा का अर्थ क्या होता है? समावेशी शिक्षा का अर्थ होता है कि समस्त बालकों को, सभी वर्ग, जाति, विभिन्न विविधताओं वाले बालकों को एक साथ पढ़ाना। अगर हम बात करें समावेशी शिक्षा, दसवीं पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत सामान्य व दिव्यांग बालकों को एक साथ शिक्षा देने की जो व्यवस्था है उसे हम समावेशी शिक्षा कहते हैं। न्याय संगत शिक्षा का अर्थ क्या होता है? न्याय संगत शिक्षा का अर्थ होता है लैंगिक असमानता को दूर करना और आर्थिक असमानता को दूर करना। तो ये दो टर्म हैं जो आपसे परीक्षा में पूछी जा सकती है, इसको अभी आप याद रखें। आगे हम बात करें समसा 2.0 प्री प्राइमरी स्तर पर मास्टर केंद्रों का प्रशिक्षण, प्ले स्कूलों का गठन किया जाएगा इसके अंतर्गत। और बात करें समसा 2.0 में निपुण भारत पहल योजना के अंतर्गत शिक्षण और अधिगम सामग्री, स्वदेशी खिलौनों और खेल और खेल आधारित गतिविधियों के लिए सरकारी स्कूलों में पूर्व प्राथमिक स्तर के बच्चों को प्रतिवर्ष पाँच सौ रुपये प्रदान किए जाएंगे। पूर्व प्राथमिक कक्षा पाँच सौ रुपये, उच्च प्राथमिक कक्षा पाँच हज़ार रुपये और माध्यमिक स्तर पर दस हज़ार रुपये प्रदान किए जाएंगे, जिसमें स्पोर्ट्स रूम की सामग्री को लाया जाएगा। अगर हम बात करें निष्ठा योजना, देखिए निष्ठा योजना के तहत प्राइमरी व प्री प्राइमरी टीचरों के लिए विशिष्ट प्रशिक्षण मॉडल की व्यवस्था की जाएगी, जिसमें निष्ठा वन पॉइंट ओ प्राथमिक कक्षाओं के शिक्षकों को प्रशिक्षण देना, याद रखना ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। निष्ठा टू पॉइंट ओ माध्यमिक कक्षाओं के शिक्षकों को प्रशिक्षण देना और निष्ठा थ्री पॉइंट ओ, थ्री पॉइंट ओ विशिष्ट श्रेणी के शिक्षकों को प्रशिक्षण देना। कक्षा तीन से पाँच तक बच्चों में लिखने, पढ़ने, अंक गणित की कुशलता को विकसित करने के लिए नेशनल मिशन प्रोग्राम चलाया जाएगा। इसका तीन से पाँचवीं तक के बच्चों के लिए। तो नेशनल मिशन प्रोग्राम किन बच्चों के लिए चलाया जाएगा? कक्षा तीन से पाँचवीं तक के बच्चों के लिए नेशनल मिशन प्रोग्राम चलाया जाएगा।
खेलो इंडिया स्कूल गेम्स में दो राष्ट्रीय पदक जीतने वाले स्कूल को पच्चीस हजार रुपये तक खेल अनुदान दिया जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, खेलो इंडिया स्कूल गेम्स में दो राष्ट्रीय पदक जीतने वाले स्कूल को पच्चीस हजार रुपये तक का क्या दिया जाएगा? अनुदान दिया जाएगा। तो इन सभी योजनाओं को समसा के द्वारा चलाया जा रहा है और इन सभी मिशनों को समसा के द्वारा संचालित किया जा रहा है। आगे हम बात करें 16 से 19 वर्ष एस सी एस टी दिव्यांग बच्चे जो स्कूल नहीं जाते हैं, ऐसे बच्चों के लिए ओपन स्कूलिंग के माध्यम से अपनी शिक्षा पूरी करने के लिए दो हज़ार रुपये प्रतिवर्ष वित्त पोषण की सहायता की जाएगी। और बाल अधिकार संरक्षण एवं सुरक्षा हेतु राज्य बाल संरक्षण आयोग को राज्य में प्रति प्राथमिक विद्यालय पचास रुपए की दर से वित्तीय सहायता दी जाएगी। आगे हम बात करें समसा 2.0 के अंतर्गत कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय के G B Y B B को बारहवीं कक्षा तक अपग्रेड किया जाएगा। तो ये सारी व्यवस्था जो है वो है किसमें है? पहले आठवीं तक थे कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय, अब बारहवीं कक्षा तक इनको क्या किया जाएगा? अपग्रेड किया जाएगा। आगे हम बात करें उत्कृष्ट विद्यालय योजना, समसा के अंतर्गत उत्कृष्ट विद्यालय योजना। देखिए समसा के अंतर्गत उत्कृष्ट विद्यालय योजना का शुभारंभ किया गया है, जिसमें प्रत्येक ग्राम पंचायत स्तर पर कक्षा एक से आठवीं तक का एक विद्यालय ऐसा होगा जिसमें सभी प्रकार के संसाधनों की पूर्ति होगी। कक्षा प्राथमिक स्तर की कक्षाओं के लिए होता है और पंचायत स्तर पर इसको एक विद्यालय जो है वो उसमें समस्त सुविधाएँ उपलब्ध होंगी, ऐसा लक्ष्य रखा गया है। तो ये कौन सा लक्ष्य है? उत्कृष्ट विद्यालय योजना। सभी प्रकार के संसाधनों की पूर्ति होगी। समसा के तहत जो योजना चलाई जा रही है वह है आदर्श विद्यालय योजना। इस योजना के अंतर्गत प्रत्येक ग्राम स्तर पर कक्षा एक से बारहवीं तक का एक विद्यालय होगा जिसमें सभी प्रकार के संसाधन पूर्ति होगी। इन्हें सेंटर ऑफ एक्सीलेंस भी कहा जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यानी ऐसा विद्यालय जिसमें समस्त संसाधन है उसे हम क्या बोलेंगे? सेंटर ऑफ एक्सीलेंस भी कहेंगे। अब हम बात करें एकीकृत शाला दर्पण। देखिए एकीकृत शाला दर्पण वर्तमान में कक्षा एक से बारहवीं तक के समस्त विद्यालयों का ऑनलाइन पोर्टल है। तो ये इसको भी किसके अंतर्गत संचालित किया जा रहा है? समसा के अंतर्गत संचालित किया जा रहा है। समावेशी शिक्षा, समसा कार्यक्रम के अंतर्गत समावेशी शिक्षा पर विशेष बल दिया गया है, जिसके अंतर्गत कक्षा एक से बारहवीं तक विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को संबल व एस्कॉर्ट भत्ता दिया जाएगा। हरित पाठशाला योजना, हरित पाठशाला योजना में स्कूल के चारों ओर वृक्षारोपण करने का लक्ष्य रखा गया है। तो वृक्षारोपण का जो कार्य है वो किसके अंतर्गत किया जाएगा? हरित पाठशाला योजना के अंतर्गत किया जाएगा। अगर हम बात करें बाल सभा कार्यक्रम, तो इसको भी संसार के तहत संचालित किया जा रहा है। 2018-19 से सामुदायिक गतिशीलता को बढ़ाने के लिए प्रत्येक शनिवार, मोस्ट इंपोर्टेंट है कब? प्रत्येक शनिवार ग्राम चौपाल एवं ग्राम पंचायत स्थलों पर बाल सभा का आयोजन किया जाएगा। तो ये बाल सभा का जो आयोजन है वो कब किया जाएगा? प्रत्येक शनिवार को बाल सभा का आयोजन किया जाएगा। अगर हम बात करें बालिका शिक्षा की, तो समसा कार्यक्रम के तहत बालिका शिक्षा में निम्न क्रियाओं को संचालित किया किया है। मीना मंच, गार्गी मंच, आम्र आत्मरक्षा प्रशिक्षण और अध्यापिका मंच का संचालन किया जा रहा है समसा योजना के तहत। तो इस तरह से दोस्तों हमने समसा को बहुत ही छोटे समय में और फास्ट रिवीजन किया। और ये क्लास यदि आपको पहली बार में समझ में नहीं आई है तो दोबारा से इसको रिवाइज कर सकते हो, आसानी से समझ में आ जाएगी। और बहुत ही शॉर्ट ये आ, क्लास है जो कम समय में आपका एक टॉपिक आसानी से क्लियर करा देगी। तो आपको ये क्लास कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। और यदि क्लास ये अच्छी लगी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों तक शेयर करें। और जो भी स्टूडेंट पहली बार इस चैनल को देख रहे हैं वह इस चैनल को ज़रूर देखें। और मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाके rpsc first grade की जो तैयारी कर रहे हैं उनके rpsc first grade history, management, science इस नाम से भी प्लेलिस्ट हैं, तो उनमें आप जाके और अपने संबंधित विषय की जो क्लासेस हैं उनको ज़रूर देखें। आपको निश्चित रूप से कुछ ना कुछ बहुत ही अच्छा पॉइंट मिलेगा और आने वाली परीक्षा में आपको लाभ होगा। इसी के साथ नमस्कार, धन्यवाद।